कितना मार्क्स है आपको?
चार सौ उनहत्तर नंबर।
कितना नंबर है आपको?
चार सौ उन्नीस।
आपका क्या नाम है?
अविनाश कुमार।
आपको कितना नंबर है?
चार सौ पैंतीस।
कितना नंबर आया?
चार सौ चौंतीस।
आपको कितना नंबर है?
चार सौ अट्ठाईस।
आप पढ़ने का आपका उद्देश्य क्या है?
शिक्षित होना।
कितना नंबर आया आपको?
चार सौ बत्तीस।
पढ़ाई करने का जो उद्देश्य होता है ये पता है आप क्यों पढ़ते हैं आप?
शिक्षित होने।
अच्छा तानिया जी कितना नंबर आया आपको?
चार सौ उनचास।
मेरा एक ही वक्तव्य होता है, मैं इन लोगों को भी बताता हूँ कि अगर कोई मालिक अपने घोड़े को मारता है तो इसका मतलब ये नहीं है कि वो उसे बर्बाद करना चाहता है, इसका मतलब ये नहीं कि उसे वो नफरत करता है, वो उसे प्यार करता है इसलिए वो मारता है। कोई कुम्हार अपने घड़े को थपथपाता है इसलिए है ताकि उसे सुडौल करना है। अगर हम बच्चों को मार रहे हैं तो उसके भविष्य के लिए मार रहे हैं, लेकिन मैं कोई राक्षस नहीं हूँ कि मैं उसे जान से ही मार दूंगा, ऐसा नहीं है।
जान से मार दूंगा, सही बात।
मेरे
और कुछ कहना चाहेंगे आप बच्चों के पढ़ाई को लेकर? गार्जियन की वजह भी होती है बच्चे अगर आगे नहीं बढ़ पा रहे हैं, खास करके पढ़ाई को लेकर गांव के क्षेत्र में अगर देखें, ग्रामीण क्षेत्र में देखें तो पढ़ाई के महत्व को अभी भी लोग नहीं समझते हैं कि पढ़ाई क्या होता है और बच्चे को शिक्षित होना क्यों जरूरी है। मुझे अच्छा ये लगा कि आपके यहाँ जो भी बच्चे हैं, तीन चार बच्चे से मैंने पूछा कि पढ़ने का उद्देश्य क्या है, तो मुझे अच्छा लगा कि शिक्षित बनना है। खास चीज़ ये है कि पढ़ने के बाद डॉक्टर बनना, इंजीनियर बनना या कुछ भी बनना वो तो है ही, लेकिन आप एक सही इंसान बनेंगे, एक शिक्षित इंसान बनेंगे तभी आप कुछ भी कर पाएंगे, है कि नहीं? तो कुछ कहना चाहेंगे आप गार्जियन के लिए, बच्चे के लिए?
जी बिल्कुल। अम, जैसा कि मैं इस क्षेत्र में देख पा रहा हूँ कि ज़्यादातर ऐसे गार्जियन हैं कि शिक्षित ही नहीं हैं। अगर परसेंटेज देखा जाए तो लगभग 20 से 30% लोग होंगे जो शिक्षित हैं, और वो भी इस तरह के शिक्षित हैं कि विषय वस्तु को अच्छी समझ नहीं रखते हैं।
हम्म, हम्म, हम्म,
अगर उन्हें विषय वस्तु की अच्छी समझ रहे तो वो अवलोकन करेंगे कि मेरा बच्चा पढ़ क्या रहा है, वाकई में पढ़ क्या रहा है। अगर वो अवलोकन करेंगे तो बच्चा सही दिशा में अवश्य ही जाएगा।
हम्म, हम्म,
लेकिन होता क्या है एक्चुअली कि बच्चे, गार्जियन को लग रहा है कि मेरा बच्चा पढ़ रहा है, बस वो पढ़ रहा है, और वो बच्चा घर पर जाके गार्जियन को इस बात की बत, इस बात ये बात बताता है कि मैं पढ़ रहा हूँ।
हम्म, हम्म,
लोगों को भी लग रहा है कि वो पढ़ रहा है, चाहे इसके यहाँ पर है या किसी के यहाँ पर है, वो पढ़ रहा है। और बाद में जब पता चलता है 15-20 साल का हो गया तो पढ़ा तो था लेकिन उसे कुछ आता नहीं है, और उसको खुद एहसास होता है कि मेरी पढ़ाई का कोई वजूद ही नहीं है, मेरी कोई आइडेंटिफिकेशन ही नहीं है।
हम्म, बिल्कुल बिल्कुल
तो वैसी पढ़ाई करके क्या होगा?
सही बात,
केवल पढ़ने से क्या होगा? असल में पढ़ना ही पढ़ना है। केवल पढ़े जा रहे हैं, क्लास पास हुए जा रहे हैं, इससे अच्छा है मत पढ़िए।
बिल्कुल।
मेरी व्यक्तिगत सोच है कि इससे अच्छा है मत पढ़िए।
श्योर,
वो अधूरा ज्ञान बड़ा खतरनाक हो जाता है।
जी जी जी,
इससे अच्छा है कि मत पढ़िए, ना तो पढ़िए तो ऐसा पढ़िए कि हर एक चीज़ की आपकी समझ हो जाए और वास्तविक रूप में चीज़ों को देखना आप शुरू कर दीजिए। हम इसी तरह की शिक्षा देते हैं। चीज़ें जो जैसे मैं बायो पढ़ाता हूँ, मैं फिजिक्स पढ़ाता हूँ या मैं मैथ्स पढ़ाता हूँ, बिल्कुल नेचुरल वैज्ञानिक तरीके से आपको अनुभव हो जाएगा, आपको फील होने लगेगा अंदर से कि ये चीज़ें वास्तव में मेरे जीवन से संबंधित है और यही जीवन है, जीवन से बिल्कुल अलग नहीं है। हम मैं शिक्षा की बात कर रहा हूँ, शिक्षा क्या है? वही चीज़ है जो हमारे साथ हो रही है ना, वही चीज़ें हो रही है। अब मैं अगर बायो का उदाहरण दे दूँ तो बायो में सेल पढ़ना है, टिश्यू पढ़ना है, ह्यूमन एंटोनॉमी पढ़ना है, पूरा बॉडी पार्ट के पढ़ना पढ़ना है, लिवर पढ़ना है, पेनक्रियाज पढ़ना है, हार्ट पढ़ना है, सारा कुछ पढ़ना है। ये जो हमारे साथ हो रहा है ना, इसी की अच्छी समझ रखनी है। शिक्षा तो यही है। तो सबसे ज़रूरी है कि जो वास्तविक रूप में उसको समझें। आजकल क्या हो रहा है, मैं थोड़ा सा लोगों को बुरा लगेगा इसलिए मैं इसके लिए पहले सॉरी बोल देता हूँ। ऐसे ऐसे भी बहुत सारे शिक्षक हैं जो बस किताब में जो ललका ललका लिखा रहता है ना भारती भवन में, वो देख के छपा देते हैं। क्या मिलेगा बच्चों को उससे? क्या मिलेगा? क्या कर लेगा वो इसमें? वो तो खुद से भी पढ़ सकता था उसको। वो चीज़ें क्या है, इसकी समझ दिला देना ही शिक्षा है। रही बात नंबर्स का, तो नंबर क्या है? कुछ नहीं है नंबर्स। हमारे यहाँ जो तान्या कुमारी है, इसने हंड्रेड में हंड्रेड बना के आई है, एक भी गलत नहीं है। क्योंकि हमारे यहाँ टेस्ट हुआ था तो इसको चार सौ अस्सी प्लस है यहाँ, और मैंने सही से चेक किया। रही बात अब विभाग को क्या लगा, वहाँ जो चेक करने वाले किन के, चूँकि अठारह से बीस लाख के आसपास में बच्चे बच्चे एग्जाम दिए हैं, उसमें किसकी कॉपी सही से मूल्यांकन की गई ये तो मैं भी नहीं जानता हूँ। बहुत सारे अच्छे बच्चे हैं, टॉपर, सारे बच्चे टॉपर हैं हमारे यहाँ, अगर बैठा दिया जाए तो काफ़ी अच्छे मार्क्स लाएंगे। इसमें से दस बच्चे ऐसे होंगे जो बिहार बोर्ड में टॉप कर सकते थे, लेकिन दुर्भाग्य कहिए ये कि इनकी कॉपी का मूल्यांकन उस तरीके से नहीं किया गया। हो सकता है कि मूल्यांकन सही नहीं किया गया, या हो सकता है इनमें भी कमी रही होगी कुछ ना कुछ, वो तो लोग ही जानेंगे, तो कुछ भी हो सकता है।
हाँ हाँ बिल्कुल बिल्कुल
लेकिन मुझे जहाँ तक लगता है कि सब में पोटेंशियल होता है, सब में पढ़ने की क्षमता होती है। गार्जियन को भी भरपूर सपोर्ट करना चाहिए और सही जगह पर भेजना चाहिए। ये नहीं कि बच्चा मेरा पढ़ रहा है तो पढ़ने देते हैं, ये क्या होता है? इससे अच्छा है कि उसे काम करवाइए, वो कुछ ज़िंदगी में कुछ बेहतर करेगा, कुछ संसाधन का सृजन करेगा। और वो बेवजह आज हम देख रहे हैं नब्बे परसेंट बच्चा बस बैग टांग के जा रहा है, आ रहा है, वो क्या पढ़ रहा है पता ही नहीं चल रहा है, ना गार्जियन को पता चल रहा है ना बच्चे को। बच्चा को खुद अनुभव नहीं हो रहा है कि मैं पढ़ के आ रहा हूँ, बस उसको लग रहा है पढ़ रहे हैं, बस इसी अहंकार में वो भी है, गार्जियन भी इसी अहंकार में कि मेरा बच्चा पढ़ रहा है, क्या पढ़ रहा है इसको देखिए। अगर अगर ये आप देख पा रहे हैं तो आपका भविष्य सही दिशा में जाएगा, ये समाज बदलेगा, देश बदलेगा और सारा सिस्टमाइज्ड होगा। तो इसलिए हम यही कहेंगे कि बच्चों की शिक्षा जो बहुत ज़रूरी है, भोजन से कहीं ज़्यादा ज़रूरी अभी शिक्षा हो चुका है। तो इसलिए शिक्षा पर विशेष ध्यान दिया जाए, आपका बच्चा क्या पढ़ रहा है आपसे अगर ना हो सके तो उसे चेक करते रहें, किसी अन्य विद्वान लोगों से चेक करवाते रहें कि वास्तव में मेरा बच्चा पढ़ रहा है कि क्या कर रहा है, तभी जाके ये समाज आगे बढ़ सकता है।
बिल्कुल, बहुत बहुत धन्यवाद। आ, एक बार मैं चाहूँगा कि 400 प्लस वाले जो भी बच्चे हैं खड़े हो जाएंगे। क्या बात है, क्या बात है। चलिए आपसे बात हो चुकी थी। आपका क्या नाम हुआ?
सौरभ कुमार।
कितना नंबर है आपको?
चार सौ उन्नीस।
419। आपका क्या नाम है?
अविनाश कुमार।
आपको कितना नंबर है?
चार सौ पैंतीस।
435। देखिए आ, कुछ मुझे लगता है कि कुछ ऐसे बच्चे हैं जो नहीं आए हैं 400 प्लस वाले, है ना?
नहीं आया, जी जी नहीं आया, बहुत यस, बहुत सारे नहीं बच्चे आए।
नहीं आए। आपका क्या नाम हुआ?
उत्तम कुमार।
उत्तम जी, क्या मतलब कितना नंबर आया?
चार सौ चौंतीस।
434। क्या बात है। आपका क्या नाम है?
प्रियांशु राज।
कितना नंबर है?
चार सौ उनहत्तर।
अच्छा, आपसे मैं मिला था, सबसे ज्यादा इन्हीं को चार सौ उनहत्तर नंबर इनको है। आपका क्या नाम है?
प्रियंका कुमारी।
आपको कितना नंबर है?
चार सौ अट्ठाईस।
आप प्रियंका जी, आप पढ़ने का आपका उद्देश्य क्या है?
शिक्षित होना।
शिक्षित होना है, क्या बात है। आपका नाम?
मौसम कुमारी।
कितना नंबर आया आपको?
चार सौ बत्तीस।
432। देखिए अच्छा लगता है, ये चीजें अच्छी लगती है। और जितने बच्चे हैं ये 400 प्लस मतलब, अच्छा एक बात बताइए, थोड़ा पीछे जाएंगे तो देखते हैं 400, 402, 405, 410 में लोग एकदम उड़ने लगते हैं।
Yes sir.
आप ऐसे शांत बैठे हुए हैं तो मुझे पता चला, मैं नहीं आता तो फिर कोई जान भी नहीं पाते कि ये 400 प्लस वाले।
पिछले, पिछले बार भी लगभग 10-15 बच्चे, 20 हज़ार बच्चे के आसपास थे जो साढ़े चार सौ प्लस था।
क्या महाराज,
लेकिन, लेकिन क्या होता है, लोग क्रिटिसाइज ज़्यादा करने लगता है। नहीं होता क्या है कि होता क्या है कि आप थोड़ा सा तरक्की कीजिएगा तो लोगों को हजम नहीं होता है।
बैठ जाइए, बैठ जाइए।
मैं सोचता हूँ कि क्यों मुझसे लोग बैर कर रहा है, क्यों, क्या मिलेगा, समाज बर्बाद हो जाएगा।
देखिए क्या है ये, मैं देखता हूँ फेसबुक पे देखता हूँ, 400 अगर पहुंचने वाले हैं या 404, 405, 10 रहते हैं, उसमें लोग सोशल मीडिया पे, ठीक है अच्छी बात है, जानकारी होनी चाहिए, लेकिन ये शांत बैठे हुए हैं, जबकि इनके यहाँ बच्चों की संख्या ऐसी है जिसमें कि मुझे लगता है कि 50% से थोड़ा ही कम ऐसे बच्चे हैं जिनको 400 से कम अंक प्राप्त हुआ है, नहीं तो 400 प्लस है, किसी का 32 है, किसी का 35 है, 34 है, मतलब ये रैंक है, लेकिन फिर भी साथ बैठे हुए हैं।
तो <laughs> मुझे चूँकि मैं बराबर ला रहा हूँ इतना नंबर तो मुझे फ़र्क नहीं पड़ रहा है ज़्यादा। चूँकि एक बार का होता तो मैं 2018 से ही लगभग साढ़े चार सौ प्लस दे रहा हूँ, चार सौ पचास, चार सौ अंठावन, जिला टॉपर, ये सब मैं बराबर दे रहा हूँ। तो अब आदत सी हो गई है इसकी, चार सौ साढ़े चार सौ देने की आदत सी हो गई, अब तो फ़र्क नहीं पड़ रहा है। पहले पड़ता था, पहले एक बार जो 422 आया था 2017, 16-17 के आसपास में आया था, तो जो सबसे ज़्यादा था उस समय बड़ा अच्छा, अच्छा लगा।
मतलब आपकी कोचिंग का स्टार्टिंग था उस टाइम में।
हाँ, चूँकि मैं, मुझे, मुझे खुद, मुझे खुद पूरा आ, मेरा सपना था कि मैं टॉप करूं, Bihar, Bihar टॉप करूं, जो आप पता ही है आपको भी जानते थे। लेकिन दुर्भाग्य से सही आ, कोचिंग का सिलेक्शन ना होने की वजह से और कुछ आर्थिक स्थिति की वजह से हम नहीं कर पाए। तो ये सपना था कि मैं बिहार टॉपर दूं और इस बार बीसवें रैंक पर आया है, तो अगले बार मैं पूरी कोशिश करूंगा कि टॉप वन पर आए और ये मेरा प्रयास रहेगा।
बहुत बहुत बढ़िया। चलिए आप सभी को बहुत बहुत शुभकामना, बहुत बहुत बधाई। जितने भी बच्चे हैं आप आगे इससे भी बढ़िया करें, है ना? इसके लिए मैं विनती करता हूं प्रभु से, ऊपर वाले से, और आपकी मेहनत होगी, आपका कर्म अच्छा होगा तो आप बहुत बेहतर कर सकते हैं। बाकी दोस्तों ये इनके कोचिंग का नाम क्या है आपके?
विवेकानंद साइंस स्टडी सेंटर का।
मैं मैं गार्जियन से भी निवेदन करना चाहूंगा और बच्चे से भी निवेदन करना चाहूंगा कि आप ऐसी जगह पे जाएं जहां पे सही शिक्षा मिलती है, है कि नहीं? आप, मुझे लगता है कि यहाँ पे जब कुछ भी आपको नहीं आ रहा है ना, फिर भी यहाँ पे आएंगे जो, तो जो सबसे पहले ये बेस बनाते हैं बच्चों का, और वहाँ से फिर सफ़र शुरू होती है और ऐसे ऐसे जगहों पे जाएंगे जहाँ पे 400 प्लस मार्क्स आप भी ला सकते हैं।
चूँकि चूँकि हम यहाँ पर सही बताएं कि आप पहले बेस बनाते हैं।
तो
कोई भी बच्चे मेरे यहाँ आता है तो वो कमज़ोर होता है और दो दिन ही हमारे यहाँ की पढ़ाई देखकर भाग जाता है।
जी जी।
और लोगों के बीच में ये मिथ है कि मैं बहुत मारता हूँ। अरे मैं बहुत प्यारा लोग हूँ। और हाँ, लोग लोगों का कहना है कि मैं बहुत मारता हूँ।
अच्छा, मारते भी हैं?
ठीक है, मैं मारता हूँ।
एक मिनट, मार लगी आपको आज तक?
सर लगी तो है।
लगी है, लेकिन आप फिर फिर भी यहाँ पे पढ़ते रहे?
हाँ। Yes sir.
क्यों क्यों पढ़ते रहे? पैसा भी दे रहे हैं, मार भी खा रहे हैं, इसका क्या मतलब होता है?
इसका मतलब यही था सर अच्छे से पढ़ाते थे हमको याद नहीं होता तब ना हमको सर मारते थे।
क्या बात है। आप कभी मार खाए हैं?
एक दो दिन।
एक दो दिन खाए हैं, मतलब पढ़ाई में गलती की वजह से कि बदमाशी किए थे?
नहीं गलती के वजह से।
अच्छा, पढ़ाई में गलती हुआ, क्या बात है। चलिए ये जारी रखिएगा।
मुझे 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 जहाँ तक लगता है कि मारना ज़रूरी है बच्चों को, क्योंकि मारने से डिसिप्लिन बच्चे सीखते हैं और अपने लक्ष्य को याद रखते हैं। जैसे मेरा एक ही वक्तव्य होता है, मैं इन लोगों को भी बताता हूँ कि अगर कोई मालिक अपने घोड़े को मारता है तो इसका मतलब ये नहीं है कि वो उसे बर्बाद करना चाहता है, इसका मतलब ये नहीं कि उसे वो नफ़रत करता है, वो उसे प्यार करता है, इसलिए वो मारता है। कोई कुम्हार अपने घड़े को थपथपाता है इसलिए है ताकि उसे सुडौल करना है। अगर हम बच्चों को मार रहे हैं तो उसके भविष्य के लिए मार रहे हैं, लेकिन मैं कोई राक्षस नहीं हूँ कि मैं उसे जान से ही मार दूंगा, ऐसा नहीं है।
जान से मार दूंगा, सही बात,
मेरे अंदर भी, मैं भी हृदय से बड़ा कोमल हूँ और मैं सबों से प्रेम करता हूँ। ऐसा नहीं कि मैं प्रेम नहीं करता हूँ, मैं सबों से प्रेम करता हूँ, लेकिन बेवजह लोगों को लगता है कि बड़ी अहंकारी है ये।
क्या बात है, क्या बात,
मैं सच बोलता हूँ और उसके वास्तविक रूप को मैं बता देता हूँ। मैं जो भी आदमी है मैं उसके सामने सच बोल देता हूँ, तो इसलिए लोगों को लग जाता है कि अहंकारी है, जो कि मैं हूँ नहीं।
सही।
तो ये चीज़ है जो।
चलिए जारी रखिए, बहुत मेहनत कर रहे हैं। और दोस्तों इनके बारे में मैं शब्दों से कुछ बता नहीं सकता हूं, मैं कोशिश करूंगा इनके संघर्ष के बारे में एक बार मैं इनसे अकेले में मिलूं, अकेले में बात करूं और इनके संघर्ष के बारे में भी चर्चा करूं, आप सबों से साझा करूं, है ना?
धन्यवाद, धन्यवाद।
एक दिन प्लीज समय दीजिएगा।
बिल्कुल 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 बिल्कुल। आप।
बाकी बच्चे के मेहनत को लेकर, इनके मेहनत को लेकर, ऐसे कोचिंग के बारे में जानकर और बच्चे ने जो मेहनत करके जो अंक प्राप्त किए हैं, लेकिन फिर भी ये शांत है, मुझे सबसे मतलब ये अलग लगता है, है ना? इतना इतना अंक है लेकिन फिर भी शांत है कि चलो भाई ठीक है, बहुत अच्छा है। तो ये सब देखकर आप क्या सोचते हैं, आपको कैसा लगा, हमें कमेंट के माध्यम से जरूर बताइएगा। मैं फिर मिलता हूं, तब तक के लिए जय हिंद।